सुना तो जरूर होगा आपने, भाव भगवान छे। जी नहीं, गलत है, वॉल्यूम भगवान छे। अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हैं, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करते हैं और वॉल्यूम को नहीं देखते तो पैसा कमाना भूल जाइए, संभव ही नहीं है। मैं केवल एक वॉल्यूम का Indicator देखता हूं, जानते हैं कौन सा? आज बताने वाला हूं आपको, तो आज का वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अब मैं आपको बताने वाला हूं कि कौन सा वो एक Indicator है वॉल्यूम का जिसे देखना मैं कभी भूलता नहीं हूं। नमस्कार, जय श्री राम। देखिए, चाहे आप माने या न माने, प्राइस के मुकाबले कई गुना ज्यादा जरूरी होता है वॉल्यूम, और अगर आप वॉल्यूम को नहीं देखते हैं तो बताइए कैसे कमाएंगे। देखिए, सबसे पहले जान लीजिए कि वॉल्यूम क्या होता है। नंबर ऑफ शेयर्स ट्रांजैक्टेड, यानी कि कुल कितने शेयर्स का आदान प्रदान हुआ है, खरीद फरोख्त हुई है, हाथ बदली हुई है, उस संख्या को वॉल्यूम कहते हैं। और वॉल्यूम होने के लिए एक व्यक्ति को बेचना और दूसरे को खरीदना जरूरी होता है। जब उनका कारोबार मुकम्मल हो जाता है तो उसको वॉल्यूम में शामिल कर लिया जाता है। तो एक पूरे दिन में या एक पूरे घंटे या किसी भी कालखंड में कितने शेयर्स का कारोबार हुआ, उस संख्या को वॉल्यूम कहते हैं। देखिए, प्राइस को नाना प्रकार से मैनिपुलेट किया जा सकता है, दुर्खेल हो सकते हैं प्राइस के साथ, लेकिन वॉल्यूम एक ऐसी चीज है जिसके साथ मैनिपुलेशन बेहद मुश्किल होता है। इसीलिए मैं कहता हूं कि सबसे विश्वसनीय आंकड़ा यदि कोई है तो वो है वॉल्यूम का। अब देखिए, वॉल्यूम का इस्तेमाल हर तरह की ट्रेडिंग में होता है, लेकिन शॉर्ट टर्म इंट्राडे में वॉल्यूम के बिना काम चल ही नहीं सकता। देखिए, आम लोग वॉल्यूम को प्राइस के नीचे हिस्टोग्राम की शक्ल में देखा करते हैं, उसके भी अपने फायदे हैं, लेकिन पेशेवर ट्रेडर वॉल्यूम को वर्टिकल एक्सिस पर यानी कि वाई एक्सिस पर डालकर एक अलग तरह से देखता है। पेशेवर ट्रेडर इस्तेमाल करता है volume profile. Volume profile volume के मुकाबले कई गुना ज्यादा ताकतवर Indicator है।
क्या है Volume Profile और कैसे देखा जाता है, ये आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। पहले ही साफ कर दूं कि वॉल्यूम का मेरा सबसे पसंदीदा Indicator है Volume Profile. तो देखिए, जैसा मैंने आपको बताया कि Volume Profile में वॉल्यूम को वाई एक्सिस पर प्लॉट किया जाता है। एक दाम के आसपास कितने शेयर्स का कारोबार हुआ वो रिकॉर्ड किया जाता है, जबकि नॉर्मल वॉल्यूम में एक समय पर कितना वॉल्यूम हुआ इससे रिकॉर्ड किया जाता है। और इस मामूली अंतर से एनालिसिस पर बड़ा भारी फर्क पड़ता है। और जब आप अपनी स्क्रीन पर Volume Profile डाल लेते हैं तब आपको दिखता है चार्ट पर पॉइंट ऑफ कंट्रोल, यानी कि सबसे महत्वपूर्ण स्तर प्राइस का कौन सा है वो एक मिनट में आपके सामने आ जाता है। कौन सा वो लेवल है जिससे बार-बार प्राइस आता रहेगा, ऊपर जाएगा तो भी बेचैन रहेगा प्राइस, वापस पॉइंट ऑफ कंट्रोल के पास आएगा। पॉइंट ऑफ कंट्रोल से यदि नीचे चला गया तो वापस कितनी भी मेहनत करनी पड़े पॉइंट ऑफ कंट्रोल के पास जरूर आएगा। यह जानकारी ऑप्शन ट्रेडर्स के लिए गोल्डन जानकारी होती है। कॉल और पुट की राइटिंग में अगर आपको यह पता हो कि कौन सा स्तर बार-बार लौट करके आएगा तो ढेरों पैसा कमाया जा सकता है। और वो स्तर होता है Volume Profile का पॉइंट ऑफ कंट्रोल लेवल, यानी कि सबसे लंबा बार जिस लेवल पर बना है वो है सबसे महत्वपूर्ण स्तर। इसी तरह कहां बेचने का सही अवसर है, यानी कि लो वॉल्यूम नोड कहां बना हुआ है, कहां खरीदने का सही अवसर है, प्रॉफिट बुक कहां करना है, ये तमाम चीजें Volume Profile के जरिए बड़ी आसानी से समझी जा सकती हैं। तो आइए हाथ कंगन को आरसी क्या Banknifty के चार्ट पर मैं आपको समझाता हूं कि कैसे देखा जाता है Volume Profile. तो आइए इस दमदार प्रोफेशनल Volume Indicator को कैसे इस्तेमाल करना है अपनी ट्रेडिंग में, आइए उसको समझते हैं। और चार्ट मैंने चुना है Banknifty का। हालांकि इस Indicator का इस्तेमाल आप चाहे जिस पर कर सकते हैं, शेयर के चार्ट्स पर, कमोडिटी पर, करेंसी पर, आप जो भी ट्रेड करते हो उस पर इस Indicator का बखूबी इस्तेमाल किया जा सकता है। यह Banknifty Futures का चार्ट है जो भी आप देख रहे हैं, और इस पर मैंने डाला है Volume Profile, जो कि वॉल्यूम का सबसे महत्वपूर्ण दमदार प्रोफेशनल Indicator है। देखिए, वॉल्यूम को आपने हॉरिजॉन्टल एक्सिस पर तो कई बार डला देखा होगा, लेकिन यहां जैसा मैंने आपको बताया कि हमने वर्टिकल एक्सिस पर वॉल्यूम को डाला है।
किस स्तर पर सबसे ज्यादा वॉल्यूम रहे हैं, किस दाम के आसपास वॉल्यूम सबसे ज्यादा रहे हैं, ये Indicator बताता है। इस Indicator में इस तरह का एक जमावड़ा वॉल्यूम का देखने को मिलता है जिसको क्लस्टर कहा जाता है, और हर क्लस्टर के मध्य में होता है सबसे ऊंचा Volume Profile बार, और वो स्तर होता है जिसको कहते हैं पॉइंट ऑफ कंट्रोल, यानी कि यहां पर ग्रेविटी है, बार-बार कीमतें इस लेवल की ओर आकर्षित होंगी। जैसे 35,000 के आसपास अगर आप देखें तो Banknifty के डेली चार्ट पर फिलहाल पॉइंट ऑफ कंट्रोल है। जैसे ही Banknifty इस पॉइंट ऑफ कंट्रोल के लेवल से किसी ऐसे स्तर पर जाने लगेगी जहां का वॉल्यूम बार छोटा है, छोटे वॉल्यूम बार को लो वॉल्यूम नोड कहा जाता है, और जैसे ही Banknifty इन स्तरों के आसपास आएगी वहां पर बिकवाली का दबाव झेलना पड़ेगा। मान लीजिए Banknifty ऊपर जाकर किसी ऐसे स्तर पर चली जाती है जहां पर के वॉल्यूम कम है, ये बार्स छोटे बने हुए हैं और वहां आपको कोई सेल का संकेत मिलता है, तो मान के चलिएगा कि गिरावट में प्राइस वापस पॉइंट ऑफ कंट्रोल तक आएगा, यानी कि जिस प्राइस लेवल के आसपास सबसे बड़े बार्स बने हुए हैं वहां तक प्राइस के सरकने का, गिरने की संभावना है। और उसी तरह अगर मान लीजिए Banknifty नीचे जाती है, किसी ऐसे लेवल पर चली जाती है जहां पर के वॉल्यूम का नोड छोटा है और उसके बाद हम देखते हैं कि वहां पे तेजी बनती है, तो प्राइस वापस से पॉइंट ऑफ कंट्रोल तक आता है। और ये बहुत ही जबरदस्त कॉन्सेप्ट है, फिर चाहे आप इसको किसी भी टाइम फ्रेम पर यूज करें। तो देखिए ये तो हो गई Volume Profile की रूपरेखा। अब इसको इंट्राडे चार्ट्स पर भी डालकर देखते हैं और हाल के ही एग्जांपल के जरिए समझेंगे कि कैसे Volume Profile की मदद से आप दिन के शीर्षस्थ स्तरों पर यानी कि टॉप मोस्ट लेवल पर निकल पाते हैं। तो आइए इंट्राडे चार्ट से समझते हैं कि किस तरह से इस बेजोड़ Volume Indicator के जरिए आप निकल सकेंगे डे के टॉप पर और किस तरह से आपके टारगेट्स होंगे परफेक्ट अगर आप इस्तेमाल करेंगे इस Volume Profile Indicator का। तो आइए सबसे पहले 15 मिनट के चार्ट को गौर से देखते हैं। ये Banknifty के Futures का 15 मिनट का चार्ट है और तारीख है 15 मार्च, यानी कि आज से 2 दिन पहले। तो हाल फिलहाल का ही चार्ट देख रहे हैं। अब इस चार्ट को गौर से देखिएगा, दो क्लस्टर्स आपको Volume Profile पर नजर आएंगे। एक क्लस्टर ये है जिसका पॉइंट ऑफ कंट्रोल लगभग 33,000 Banknifty के लेवल्स के आसपास है। दूसरा क्लस्टर ये है जिसका पॉइंट ऑफ कंट्रोल यानी कि सबसे ऊंचा बार यहां 34,700, 34,800 के आसपास है।
और जो लो वॉल्यूम नोड है वो लगभग चौंतीस हजार के आसपास है और ऊपर की ओर हम देख रहे हैं कि 35,400 के आसपास, थोड़ा सा ऊपर यानी कि 35,500 के इर्द गिर्द है दूसरा लो वॉल्यूम नोड। इस तरह की स्थिति बनी हुई है। अब आइए रिप्ले देखते हैं इंट्राडे का और देखते हैं इंट्राडे में कैसे मौका पहचाना जाता है और कैसे आप ट्रेड करते हैं। ये 14 तारीख है, खत्म होने आई और फिर शुरू हुआ 15 तारीख का बाजार। ये फिफ्टींथ मार्च है, बाजार खुला गैप के साथ ऊपर गया, थोड़ा सा नीचे आया, फिर ऊपर जाने लगा और ऊपर जाने के बाद बना एक पैटर्न जिसको डबल टॉप पैटर्न कहते हैं। ये डबल टॉप का पहला टॉप आया, प्राइस नीचे आया। इस समय एक बार आप देखिए कि वॉल्यूम, Volume Profile क्या बता रहा है। Volume Profile के लो नोड के आसपास Nifty, Banknifty उस समय ट्रेड कर रही है और इसका मतलब यह है कि यहीं से अगर रिवर्सल आता है तो सीधा प्राइस पॉइंट ऑफ कंट्रोल के आसपास जाएगा। अब आइए देखिए हुआ क्या, बाजार वापस से नीचे आया, एक बॉटम लगा, प्राइस ऊपर गया और ये एम की आकृति यानी कि डबल टॉप पैटर्न चार्ट पर बनता हुआ आपको नजर आया। और जैसे ही एम आपको नजर आया, आपने मान लीजिए सेल किया, टारगेट होगा 34,800 के आसपास, जो कि पॉइंट ऑफ कंट्रोल के स्तर हैं, जो कि सपोर्ट लेवल भी है इस Stock के लिए। तो याद रखिएगा कि इस तरह से आपको टारगेट निकालना है और इस तरह से यह पता लगाना है कि कौन सा ट्रेड सफल होगा, कौन सा नहीं होगा। अगर यही ट्रेड पॉइंट ऑफ कंट्रोल के आसपास आया होता तो इसको इतनी तरजीह नहीं देते, लेकिन ये लो वॉल्यूम नोड के आसपास आया, इसीलिए पॉइंट ऑफ कंट्रोल तक इसका जाना लगभग तय है। तो यह है वो पेशेवर Indicator जिसकी मदद से आप भी बिल्कुल टॉप पर बेचने में सफल हो सकते हैं, बिल्कुल बॉटम पर एग्जिट करने में सफल हो सकते हैं इंट्राडे में। तो वॉल्यूम का एक ही Indicator है और वो है Volume Profile. तो देखा आपने कि कितनी गजब की चीज है ये Volume Profile. और देखिए आमतौर पर Volume Profile का जिक्र बहुत कम होता है। ये वो Indicator है जिसकी जानकारी कम ट्रेडर्स के पास है। इस चैनल का मकसद है कि जो टॉप एंड एनालिसिस है, एनालिसिस की सबसे हाईएस्ट लेवल है, उससे आपको रूबरू कराऊं, उस एनालिसिस का इस्तेमाल आप अपनी ट्रेडिंग में कर पाएं और किसी पर आश्रित न रहें। एक बात और कह दूं कि हालांकि मैंने Banknifty का उदाहरण लिया है, लेकिन Volume Profile को आप चाहे जहां इस्तेमाल करें, Nifty, Banknifty, स्टॉक्स के चार्ट्स पर, कमोडिटी के चार्ट्स पर गजब का काम Volume Profile करता है। तो जरूर इस Indicator को आजमाइएगा, वॉल्यूम को अपनी ट्रेडिंग का हिस्सा बनाना मत भूलिए। आप देखेंगे जमीन आसमान का फर्क आपके परिणामों में आएगा अगर आप वॉल्यूम को भी साथ रखेंगे।
तो इसी तरह अपने एनालिसिस को टॉप मोस्ट लेवल पर ले जाइएगा, ख्याल रखिएगा अपना। और हां, आप सभी को मेरी ओर से और इस चैनल की टीम की ओर से होली की अनेकों शुभकामनाएं। आपको, आपके परिजनों को, पूरे परिवार को मेरी ओर से होली की शुभकामनाएं। जमकर होली का आनंद लीजिएगा। इसी तरह चैनल पर अपने प्यार, अपने आशीष की बौछार कीजिएगा। धन्यवाद आप सबका। जय हिंद, जय भारत।